हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई चैनल कृष्णा अनिटिंग टूटोरियल फ्रेंट्स यह आज का बॉर्डर डिजाइन है हम इस बॉर्डर को किस तरह से बनाते है यह रेडिमेट लूप में आता है यह बॉर्डर फ्रेंट्स बहुत ही सुन्दर लगता है यह पहुत ही आसान है यह बनाना मैं इसको आपको एक आसान तरीके से बताऊंगी यह बॉर्डर डिजन रेडिमेट शेंटर में इसको हम इसकाप में टोपी में अफ में पॉर्डर फूरियल श्रिप्स में भी अपलाई कर सकते हैं अप बहुत ही सुन्दर लगता है देखे बै 129 25 इब ठ्रचलर तो हम इसको और लो नंबर में डालते हैं ईवन नम्दर में यहिसे कि 13 15 17 21 25 भी इसको को जोड़े वालेमें थे बॉड्र ञालते हैं द्यजिते चलिए तो यह डिजाइन बॉर्डर डिजाइन बनाना सुरू करते हैं इसमें हम सिंगल वूल से ही फंदे डालते हैं फ्रेंट सिंगल वूल रहेगी और फंदे डालेंगे हम बूले पिरे हिए तो बनानां सुरू के प्यां जाöd वूल मुझार से ही तो करते हैं पिरे हम यह दिmm interfering करते हैं दो यह हैं Skills प्रेंट्स मैं आपको ये बोर्टर 17 स्टीजिजर में बना करके दिखा रहे हूँ फिर्स्ट रो है बोर्टर की पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा इसी तरीके से हम एक सीधा फंदा एक उल्टा पूरी रो हम कंप्लीट करते हैं फ्रेंड्स एक सीधा एक उल्टा फंदा बना कर गए लास्ट में सीधा फंदा देखे फ्रेंट सेकेंड रो है ये पैटन की पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे दागा पीछे करेंगे सलाई को ऐसे घुमा के लिए जाएंगे ऐसे नीचे से उस फंदे के नीचे से राइट फंदे के और घुमा के वैसे ही बापस से उसी सलाई में डाल देंगे सीधा बनेंगे दागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनेंगे दागा पीछे करेंगे फिर से नीचे से वैसे ही सलाई घुमा करके ले जानी है और राइट फंदा सीधा फंदा हम बापस से लेके आएंगे उसी सलाई में डालेंगे और उसको सीधा बनेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे फंदे के नीचे सलाई को घुमा के ले जाएंगे उस सलाई में डाल करके बापस से उसी सलाई में अप्लाई कर देंगे उसको सीधा बनेंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे फिर से हम सलाई घुमा करके ले जाएंगे फंदे को लेकर बापस से उसी सलाई में अप्लाई कर देंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे दागा आगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे दी सीधा फंदा है सीधे फंदे पर हम सलाई गुमा करके ले जाएंगे सलाई में डाल करके बापस लेफ्ट हैंड साइड उसको हम सीधा बुनेंगे दागा आगे एक फंदा खुल्टा दागा पीछे सीधा फंदा है उसको गुमा करके ले जाएंगे सलाई को बापस से फंदे को डाल करके लेफ्ट हैंड साइड में डालेंगे दागा आगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे सलाई को नीचे से घुमा करके ले जाएंगे सलाई में फंदा डाल करके बापस से ला करके उसी सलाई में डालेंगे फिर उसको सीधा बुनेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे सीधे फंदे को हम घुमा करके सलाई लेके जाएंगे नीचे से सलाई में डालेंगे फंदा बापस से लेके आएंगे फिर हम उसी सलाई में अपलाई करकर के उसको सीधा बुनेंगे धागा आगे एक पंदा फुल्टा बुनेंगे थर्ड रो है पैटन की देखे प्रेंट्स हमारा ये डिजाइन बन गिया है कितना सुन्दर लगता है बन करके पहुती प्यारा लगता है थर्ड रो है पैटन की इसको हम पूरा बॉर्डर की तरह ही बुनेंगे जैसे बुन रहे है एक फंदा सीधा बुनेंगे पहला फंदा सीधा धागा आगे फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे फंदा सीधा बुनेंगे धागा आगे करके एक फंदा उल्टा जैसे दिख रहा है उल्टे पर उल्टा और सीधे पर सीधा वैसे ही हमने ये बोर्डर बनाना है एक फंद सीधा उल्टा पूर्थ रो हम इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनाएंगे पूरी रो हम इसकी उल्टी उल्टी बना करके कंप्लेट करेंगे फिफ्ट रो है पैटन की फिफ्ट रो हम पूरी उल्टी उल्टी बना करके कंप्लेट करेंगे फिफ्ट रो भी शिक्स रो है पैटन की इस रो को भी हम उल्टी उल्टी बना करके कंप्लेट करेंगे देखे फ्रेंट्स हमारा ये पैटन कम्प्लेट हो चुका है ये बोर्डर इस तरह से बनता है फ्रेंट्स आप इसको बनाना चाहे तो उपर तक बोर्डर बोर्डर भी बना सकते हैं एक उल्टा एक सीदेगा बोर्डर भी बना सकते हैं और ये उल्टे उल्टे भी इसमें बना सकते हैं और कोई डिजाइन बनाना चाहते है उपर तो भी बना सकते हैं फ्रेंट्स बन करके ये डिजाइन बहुत ही सुन्दर लगता है चाही लाइट बूल में बनाएए चाही ड और नए हैं तो प्लीज जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइक अंदवाने न भूले ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हैं मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मुच भाइ फ्रेंड्स